Icici Bank limited के अंदर आप सभी को मैंने कहा था एंट्री मत कीजिए, टारगेट्स अचीव हो चुके हैं। Bank Nifty, ICICI bank, Bandhan bank, Axis bank, RBL bank, SBI bank जो भी है रिवर्सल में रिकवरी नहीं कर रहे हैं। अगर रिवर्सल में रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी तो स्टॉक्स बहुत बुरी तरीके से नीचे गिरेंगे, आपको चांस भी नहीं देंगे। एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करने के लिए डिटेल ही बताया था। इसके अंदर मैंने रिवर्सल रिकवरी वीडियो अपलोड किया है Icici Bank के ऊपर। उसके बाद मैंने बिग गेम यानी जो गेम बैंक निफ्टी और बैंक निफ्टी के स्टॉक्स खेल रहे हैं पब्लिक का पैसा अटकाने के लिए, मैंने डिटेली वीडियोस अपलोड कर दिए थे सपोर्ट करने के लिए कि बैंक स्टॉक्स के अंदर अभी के लिए इन्वेस्ट मत करिए। आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी में भी रिवर्सल देखने को मिली और स्टॉक में भी रिवर्सल देखने को मिली। अभी ये पूरा रिकवरी नहीं हुआ है दोस्तों और रिकवरी होने वाला है बैंक निफ्टी रिवर्सल में और Icici Bank भी साथ में चलेगा दोस्तों। उसके हिसाब से रिकवरी स्टार्ट हो गई है और आप बी अलर्ट रहिए। अगर आप मेरे वीडियोस फॉलो कर रहे होंगे तो आपने अभी तक एंट्री नहीं लिया है, आपका कैपिटल बहुत ज़्यादा ही सेफ आपके पास है दोस्तों। अब कहाँ इन्वेस्ट करें, कौन से लेवल पे इन्वेस्ट करें, Icici Bank में कहाँ इसके अंदर वीकली मंथली टारगेट्स लगाए, आप सभी को आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। Hello everyone, मैं हूँ मोहम्मद सोहेल, आपके सामने मैं स्टॉक पे बात कर रहा हूँ Icici Bank लिमिटेड। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। आप सभी को मेरे लेवल्स इसमें बताए थे, फाइनल लेवल्स 410 410 अचीव हो जाने के बाद मैंने इसके अंदर रुकने के लिए नहीं बोला है, इसके अंदर जस्ट एग्जिट कर दीजिए, आपको इसमें लेवल्स बनते हुए नहीं मिलेंगे क्योंकि ऑलरेडी 328 रुपीज़ से लेके स्टॉक 426 रुपीज़ यानी पूरा 98 रुपीज़ का अप ट्रेंड रिकवरी ले चुका है। इसके अंदर आपको लेवल्स फिर से देखने को नहीं मिलेंगे, एग्जिट कर लीजिए। Already up trend line touch करने की कोशिश कर रहा है या अबाउट 60 भी जा रहा है, हमें लेवल्स देखने को नहीं मिलेंगे। ध्यान से रहिए, देख संभल के स्टॉक में ट्रेड करिए। डिटेल ही बता दिया था और प्रॉफिट बुकिंग करना है तो ऊपर ही प्रॉफिट बुकिंग करके एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि ये Icici Bank स्टॉक एक ऐसा है जो अपने खुद के तेवर बताता है। जैसे इसके अंदर अप ट्रेंड में रिकवरी, जो अप ट्रेंड में रिकवरी हुई, रिवर्सल में रिकवरी, फिर से जो अप ट्रेंड में रिकवरी हो रही है यह धीरे इधर ही मूवमेंट बनाएगा, फिर यहाँ से रिवर्सल में रिकवरी पक्का लेके ही छोड़ेगा। ये बात डिटेल ही बता दी। उसके बाद मैंने सपोर्टेड वीडियो में ये भी बता दिया जो इसके अंदर फर्स्ट ब्रेकआउट है और जो सेकंड ब्रेकआउट है रिवर्स रिकवरी के बाद ये यहीं पे ही ट्रेड कर रहा है, यानी इसने रिवर्सल में ये पूरा रिकवरी लिया है। अगर ये रिवर्सल में रिकवरी लेगा तो थ्री के लेवल के नज़दीक भी देखने को मिलेगा। इसके हिसाब से अगर हम लोग एंट्री कर रहे हैं तो 370 के लेवल पे स्टॉक में एंट्री लेनी होगी। ये बात भी डिटेल ही बता दी थी आप सभी को। आप 370 पे ही Icici Bank के अंदर एंट्री लीजिए, वरना स्टॉक के ऊपर के लेवल जितने भी बता रहा है इसके अंदर एंट्री मत लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी आरएसआई 6240 के मिड रेंज में डाउनफॉल की रिकवरी देने की सूचना दे रहा है, यानी इंडिकेट कर रहा है ये रिवर्सल होकर रिवर्सल में रिकवरी लेने वाला है। तो 390 लेवल भी सही नहीं है इसके अंदर एंट्री करने के लिए। अगर आप अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग करना चाह रहे हैं तो 370 पे ही लीजिए। 370 पे लेने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ, अगर 370 पे ले रहे हैं स्टॉक 340 तक भी रिवर्सल में रिकवरी कर रहा है तो इसके अंदर ज़्यादा रेंज नहीं है दोस्तों, बस थर्टी रुपीज़ का प्राइस मूवमेंट है। यानी अगर 370 से ज़्यादा रिवर्सल जाने लगा 390 से लेके 410 का फिर से नॉर्मल प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा ही मिलेगा हम सभी को। ऐसा नहीं है कि इसके अंदर ये नीचे गिरते ही जाएगा, क्योंकि एक लेवल पे आने के पास हर स्टॉक को ट्रेड करना ज़रूरी होता है सर्वाइव करने के लिए। तो देख सकते हैं आप भी, अगर 370 पे आया तो ऊपर जाने लगा हम लोग नॉर्मल प्रॉफिट, रिवर्सल जाने लगा डबल प्रॉफिट। अब आप सोच रहे होंगे कि रिवर्सल जाता हुआ डबल प्रॉफिट कैसे बुक करें, वो ऐसे ही बुक करते हैं। कैसे, 370 पे लिए हैं, शॉर्ट टर्म टारगेट्स के लिए 340 पे एवरेज स्ट्रेटजी मेंटेन करिए। अगर 340 शॉर्ट टर्म नहीं टच कर रहा है, बस आप मंथली टारगेट में भी एग्जिट करना चाह रहे हैं तो 370 पे लिए सेवेंटी सेवन रुपीज़ के हिसाब से प्राइस मूवमेंट, यानी अगर 370 पे एंट्री लिए हैं 363 में इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, 357 के पास एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए और 340 लेवल जाता हुआ दिखा तो भी आप इसके अंदर 350 पे भी एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चल सकते हैं। फाइनल 340 देखने को मिलेगा। ऐसा भी आप एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म के हिसाब से 370, 340 में भी एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चल सकते हैं दोस्तों। तो ऐसे करिए, रिवर्सल में जाता हुआ डबल प्रॉफिट बुकिंग, अगर अप ट्रेंड जाता हुआ दिखा नॉर्मल प्रॉफिट बुकिंग करिए। पर अभी के लिए भी Icici Bank में इन्वेस्ट मत करिए क्योंकि स्टॉक रिवर्सल होने वाला है। साथ में बैंक निफ्टी भी, जैसे बैंक निफ्टी नीचे जाएगा ये साला स्टॉक को लेके भी डूबेगा दोस्तों। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
आज का दिन है 28 अक्टूबर 2020 वेनसडे। Icici Bank का क्लोजिंग है 396.05 पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ, टारगेट्स 29 अक्टूबर 2020 थर्सडे यानी कल के लिए निकाल रहा हूँ। कल के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिली, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। आप मेरे टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस लेके चलिए कल लाइव मार्केट में। अगर आपकी एंट्री हो रही है कल मार्केट में मेरे बाइंग लेवल पे या सेलिंग लेवल पे, स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।